1 मिनट में कैसे पता करें कि आप प्रेग्नेंट हो या नहीं? क्या सच में 1 मिनट में प्रेगनेंसी के बारे में पता कर सकते हैं? खैर, मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि आप ऐसा बिल्कुल मत करना। फ्रेंड्स, जब एक फीमेल की प्रेगनेंसी ठहरती है तो जाहिर सी बात है कि फीमेल की बॉडी, मूड और सर्विक्स यानी बच्चेदानी के मुंह के अंदर कुछ चेंजेस आते हैं जो मिस्ड पीरियड की डेट से पहले ही आपको ये बता देते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो गई हो। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि आप अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करने के लिए अपनी फिंगर्स का यूज बिल्कुल ना करें। अगर आप बार बार अपनी फिंगर से अपने सर्विक्स को टच करती हो तो सर्विक्स पर इंजरी हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है और साथ ही आपको प्रेगनेंसी ठहरने में भी बहुत मुश्किल हो सकती है। finger test की जगह ऐसे बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं जो प्रेगनेंसी ठहरने के बारे में आपको बताते हैं। तो चलो पहले उन लक्षणों के बारे में बात कर लेते हैं। Number 1, breast tenderness. Pregnancy ठहरते ही फीमेल की बॉडी में हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से आपकी ब्रेस्ट सेंसिटिव हो जाती है और आपको ब्रेस्ट में पेन भी फील हो सकता है। खैर, कुछ वीक्स के बाद आपकी बॉडी इन हार्मोनल चेंजेस के साथ एडजस्ट कर जाती है। Number 2 is fatigue. Hormonal changes की वजह से आपकी बॉडी बहुत थक भी जाती है, तो इसलिए ही आपको बार बार सोने का मन करेगा। Number 3 is nausea. Pregnancy ठहरने के बाद आपको उल्टी करने का मन भी करेगा। Number 4 is food cravings. आपको कुछ चीजें खाने का मन करेगा और साथ ही खाना पकने की स्मेल भी बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। Number 5 is pain in lower abdomen. Pregnancy ठहरने के समय एम्ब्रियो यूट्रस वॉल पर अपनी जगह बना रहा होता है जिसकी वजह से आपको हल्का फुल्का पेन हो सकता है। लेकिन आपको इस पेन को कम करने के लिए कोई भी पेन किलर का इस्तेमाल नहीं करना। पेन किलर को खाने से आपका मिसकैरेज हो सकता है। Number 6 is headache. अब जब बॉडी में हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं तो जाहिर सी बात है कि सर में दर्द और बॉडी में थकान तो होएगी ही। Number 7 is spotting. Pregnancy ठहरने के बाद अंडरवेयर पर आपको हल्के फुल्के खून के दाग देखने को मिल सकते हैं। Number 8 is mood swings. आपका मूड कभी अच्छा रहेगा और कभी खराब रहेगा और ये सब भी हार्मोनल चेंजेस की वजह से ही हो रहा होता है। और फ्रेंड्स, ऐसा भी हो सकता है कि किसी फीमेल्स में ये सिम्टम्स नजर आए और किसी फीमेल्स को ना नजर आए। लेकिन मैं आपको फिर से एक बार और कहूंगा कि अगर आपको ये सिम्टम्स नजर नहीं आते तो आप फिंगर टेस्ट का यूज बिल्कुल ना करें। अगर आपको प्रेगनेंसी ठहरने के लक्षण नहीं नजर आते और आपका पीरियड भी मिस हो गया है तो आप period miss होने के 2 से 3 दिन बाद प्रेगनेंसी टेस्ट किट से अपना प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकती हो। और फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं ये वीडियो एंड करता हूँ। अगर आपको फिर भी कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा।